Hello friends, welcome to my channel. आपने तुरई की सब्ज़ी तो बहुत खाई होगी, लेकिन आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी turai ke chhilkon ke kabab। तो यहाँ पे मैंने एक के जी तुरई धो के ले लिए हैं। अभी इनको हम छीलना शुरू करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं इस तरह से इसका थोड़ा मोटा मोटा छिलका उतार लूँगी। देखिए, इसका छिलका हमें इस तरह से अच्छे से उतार लेना है। और बच्चे तुरई खाना तो पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इसके कबाब बना के बहुत टेस्टी लगते हैं और बच्चे इनको मांग मांग कर खाते हैं। तो आप भी एक बार इस तरह से turai ke chhilkon ke kabab बनाकर देखिए, आपको बहुत अच्छे लगेंगे। तो इसी तरह से मैं सारी तुरई छील लूँगी। ये देखिए, हमने थोड़ा मोटा मोटा सा छिलका उतारा है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने सारी तुरइयों को छील लिया है। तो अभी इनको अच्छे से धो के और, और मैंने इनको छोटा छोटा ये देखिए रफली कट कर लेना है। बिल्कुल छोटा बारीक काटने की कोई ज़रूरत नहीं है इनको, थोड़ा हम रफली काट लेंगे क्योंकि इन्हें हमें उबालना है। तो यहाँ पे इस तरह से मैं सब काट लूँगी। और अभी इसके अंदर कुछ सामान जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने छः सात हरी मिर्च ले ली हैं। मिर्च आप अपने हिसाब से ले सकते हो, कम या ज़्यादा। और इसमें कुछ गरम मसाले जाएंगे, Ek chammach जीरा, एक लौंग, एक इलायची, दो तीन काली मिर्च। और यहाँ पे मैंने एक कटोरी चने की दाल ली है। तो इसको मैंने आधा घंटा पहले भिगो के रख दिया था ताकि गलने में आसानी हो। तो इसको भी हम इसमें डाल देंगे। और अभी इसके बाद एक प्याज लूँगी और इसको भी रफली मोटा मोटा इस तरह से कट करके डाल दूँगी। मसाले हमें इसी में डाल लेने हैं ताकि मसाले हमारे पक जाएं और बाद में हमें इसको पीसना है। बाद में इसमें हमें कोई मसाला नहीं डालना। तो यहाँ पे मैंने छः सात कलियाँ लहसुन की डाल दी हैं और Ek chammach नमक डाल दिया है। और अभी इसमें ये पानी जाएगा। तो यहाँ पे मैं डेढ़ डेढ़ गिलास के लगभग पानी डाल दूँगी क्योंकि चने की दाल भी हमारी गलने में थोड़ा टाइम लगेगा। पंद्रह बीस मिनट इसको लग जाएंगे अच्छे से। और इसका पानी पूरा हम सुखा देंगे, तब तक ही हमें पकाना है। तो अभी इसको मैंने गैस पे रख दिया है इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए। ये देखिए, यहाँ पे पानी पूरा खुश्क होने लगा है, सूखने लगा है। अभी थोड़ा थोड़ा बचा है। तो ये देखिए, यहाँ पे पूरा पानी सूख गया और इसको मैंने ठंडा करके अभी एक ग्राइंडर जार में डाल के इसको पीस लूँगी। इसका ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा ही पेस्ट रखना है। तो इस तरह से मैं सारा पेस्ट बना लूँगी इसका। ये देखिए, और इसमें हमें पानी डाल के बिल्कुल नहीं पीसना है। तो यहाँ पे अभी इसमें मैं कॉर्नफ्लोर लिया है मैंने और उसको चार पाँच चम्मच भर के डाल दूँगी। मतलब जब तक हमारे अच्छे से टिक्कियाँ बन जाएँ, कबाब बाइंडिंग हो जाए। अगर इसमें ज़रूरत पड़ती है तो और कॉर्नफ्लोर हम डाल सकते हैं। हमारी अच्छे से बाइंडिंग होनी चाहिए।
अभी इसमें मुझे और ज़रूरत है तो मैं इसमें एक दो चम्मच और डालूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये बना के रख लिया है और इसके लिए मैंने ये दो अंडे ले लिए हैं, इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमें। आप चाहो तो अगर आप अंडे नहीं खाना पसंद करते तो आप इसकी जगह मैदा का पतला सा एक घोल बना सकते हो, उसमें इसको डिप कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो अंडे लेके उसमें थोड़ा सा आधा चम्मच नमक डाल लिया है और उसको मिला फेंट लिया है। अभी यहाँ पे मैं टिक्कियाँ बनानी शुरू कर रही हूँ। देखिए मैं अपनी सारी टिक्कियाँ बना के रख लूँगी। और अभी मैंने एक तवा ले लिया है, इस तवे के ऊपर हमें इस Ek chammach tel डाल देना है। इसको बनाने के लिए इन कबाब को ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं होती है, एक दो चम्मच तेल ही लगता है इसमें। तो अभी मैंने Ek chammach tel यहाँ पे डाल दिया और ये देखिए मैंने अंडे का जो घोल बना के रखा है, इस तरह से इसमें हम टिक्कियों को चाहे इसके ऊपर हम हाथ से भी लगा सकते हैं या पूरी, पूरे कबाब को इसके अंदर डिप कर सकते हैं और इसके ऊपर रख देंगे जो तेल हमने डाला हुआ है गरम तवे के ऊपर। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, जिससे कबाब हमारे नीचे से जल ना जाएं। तो हमें गैस का फ्लेम हमें लो मीडियम रखना है। अभी यहाँ पे मैं चार पांच कबाब जितने भी इस तवे के ऊपर आएंगे मैं डाल लूँगी एक साथ और इनको एक मिनट के लिए अच्छे से नीचे से सिकने देंगे। ये देखिए एक मिनट हो चुका है, तो ये नीचे से कितना अच्छा कलर आ चुका है और ये सिक चुके हैं। अभी इसी तरह से हम एक दो मिनट के लिए इसको दूसरी साइड से भी सेकेंगे। एक बार इस तरह से कबाब बनाकर देखिए, आप तुरइयों की सब्ज़ी बनाना भूल जाएंगे और बच्चे भी इनको मांग मांग कर खाएंगे। तो अपने मैं सारे कबाब इसी तरह से सेक लूँगी। इनको हमें अच्छे से पलट पलट कर दो दो तीन मिनट तक सेक लेना है, ताकि अंदर तक कबाब हमारे अच्छे से सिक जाएं। तो अभी मैंने गैस को ऑफ़ किया है और अब मैं इनको निकाल लेती हूँ और अपने सारे कबाब इसी तरह से सेक लूँगी। ये देखिए कबाब हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं खाने के लिए। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। तो इनको देखकर कोई ये बोल ही नहीं सकता है कि ये कबाब हमारे वेज हैं या नॉन वेज हैं और इन्हें हमने तुरइयों के छिलकों से बनाया है। एक कबाब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर तक कितने अच्छे से सिके हैं। ऐसी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक, शेयर और कमेंट।